नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. एक अगस्त कई मायनों में आश्चर्यजनक है। पहला तो आज से बिहार में जो लॉकडाउन बढ़ा है वो लागू हुआ, आज से अनलॉक थ्री लागू हुआ, लेकिन जो सबसे बड़ा झोल है वो है बिहार स्वास्थ्य विभाग के कोरोना के आंकड़े आज के तारीख के। कई लाग लपेट और लेख झमेल के बाद आंकड़े जारी हुए। पहले आंकड़े नहीं जारी हो रहे थे, फिर आठ बजे के बाद आंकड़े जारी किए गए स्वास्थ्य विभाग द्वारा। सबसे पहले मीडिया के जो आईटी जो सेल है व्हाट्सएप ग्रुप, उसमें जारी किए गए, फिर वहां से डिलीट कर दिए गए। लगातार मीडिया ये सवाल उठा रहा था कि आंकड़े क्यों नहीं जारी किए जा रहे हैं। जब लेकिन जारी किए गए तो आप उन आंकड़ों पर नजर डालिएगा तो आप कंफ्यूज हो जाइएगा। पहले से ही बिहार सरकार और स्वास्थ्य विभाग पर आंकड़े छुपाने का लगातार आरोप लगता रहा है, लेकिन यह जो रिपोर्ट आज जो आंकड़े बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए हैं वो उस जो आरोप है उसकी पुष्टि भी कर देता है। जरा नजर डालिए आंकड़ों पर, कल के आंकड़े कितने थे? कल जो आंकड़े बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए थे उनकी संख्या थी कुल कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की पूरे बिहार में पचास हजार नौ सौ सतासी। आज जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें बताया गया है कि बिहार की जो कुल संख्या है मरीजों की वो पहुंच गई है चौवन हजार पाँच सौ आठ, यानी कि तीन हजार पाँच सौ इक्कीस केस बढ़े हैं। पिछले 24 घंटे में नए मामले 3,521 आए हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार पचास हजार नौ सौ सतासी से चौवन हजार पाँच सौ आठ पहुंचने में 3,521 मामलों को होना जरूरी है। लेकिन बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसमें उसने बताया है कि 2502 नए मामले 31 जुलाई के रिपोर्ट जो किए गए थे वही हैं। अब बड़ा सवाल है कि 1019 केस कहां गए, 1019 केस क्या हो गए, इसके बारे में भी जानकारी देना चाहिए था स्वास्थ्य विभाग को, क्यों आंकड़े को छुपाया गया? आखिर ये जो आंकड़ा आज जारी किया गया है उसमें बड़ा झोल क्या है? 1019 केस क्या हो गए बिहार के, किस जिले से आए थे वो केस? बताया जा रहा था लगातार यह कि 3500 केस, मीडिया हाउस से लगातार खबरें आ रही थी कि 3500 से ज्यादा केस आज मिले हैं, लेकिन दिखाया जा रहा है कि 2502 केस ही आज मिले हैं। अब जवाब देना चाहिए स्वास्थ्य विभाग को और सरकार को कि 1019 केस कहां गए और किस जिले के वो केस थे जिसे छुपाया गया है आज के आंकड़ों में।
आज जो ये 2502 केस दिखा रहा है बिहार स्वास्थ्य विभाग, वो किस जिले से आया है पहले वो देख लीजिए आप। अररिया से 26, अरवल से 22, औरंगाबाद 48, बांका से अंठावन, बेगूसराय 128, भागलपुर 73, भोजपुर 50, बक्सर 43, दरभंगा 44, ईस्ट चंपारण 76, गया 112, गोपालगंज बासठ, जमुई 27, जहानाबाद 43, कैमूर 27, कटिहार 46, खगड़िया 71, किशनगंज उनचालीस, लखीसराय 18, मधेपुरा 48, मधुबनी सैंतालीस, मुंगेर संतावन, मुजफ्फरपुर एक सौ पचहत्तर, नालंदा तिरासी, नवादा 25, पटना 442, पूर्णिया पचासी, रोहतास 90, सहरसा 1, समस्तीपुर इकहत्तर, सारण 44, शेखपुरा 33, शिवहर 18, सीतामढ़ी 46, सिवान बावन, सुपौल 43, वैशाली तिरसठ, वेस्ट चंपारण छियासठ। इस तरह जो 31 जुलाई के रिपोर्टेड मामले, जैसा कि बिहार स्वास्थ्य विभाग बता रहे हैं, उसके अनुसार 2502 नए केस सामने आए हैं। ये 31 जुलाई के है, यानी कि उसके पहले के केस, जो नए केस जिनका रिपोर्ट पिछले 24 घंटे में आया होगा या सिस्टम अपलोड किया गया है, उस आंकड़े को नहीं दिखाया गया है। सीधा सीधा यह यहाँ पर दिख रहा है बिहार स्वास्थ्य विभाग का जो आंकड़ा है उसके अनुसार। अब देख लीजिए कि कितने मरीज पिछले 24 घंटे में ठीक हुए हैं और एक्टिव केसेस कितने हैं पूरे बिहार में, पहले एक नज़र उस पर भी हम डाल लेते हैं। पिछले 24 घंटे में 1823 मरीज ठीक हुए हैं। कुल जो अब तक ठीक हो चुके हैं पूरे बिहार में कोविड 19 के मरीज, उनकी संख्या है पैंतीस हजार चार सौ तिहत्तर। रिकवरी दर बिहार का पैंसठ प्रतिशत है और जो आंकड़ा है एक्टिव मरीजों का वो 18,722 है अभी पूरे बिहार में। बिहार में अब तक का सर्वाधिक जांच कल किया गया है, जो आज आंकड़े जारी किए गए उसके अनुसार, यानी पिछले 24 घंटे में 28,624 जांच पूरे बिहार में किए गए हैं। मुख्यमंत्री जी के तरफ से लगातार यह बात कही जा रही थी कि कोविड 19 के जो नए आंकड़े आ रहे हैं उसको जारी करने में या जो नए केस आ रहे हैं उसको मीडिया या जनता के साथ साझा करने में पारदर्शिता पूरी तरह से रखी जाएगी। लेकिन सवाल हमेशा से लगातार उठते रहे हैं बिहार स्वास्थ्य विभाग और सरकार पर के आंकड़ों को छुपा रहे। आज का जो आंकड़ा है वो तो पुष्टि ही कर देता है आंकड़ों के छिपाने का, क्योंकि जिस तरह से आंकड़े जारी किए गए हैं वो 1019 नए केसेस को सीधा सीधा गायब कर देता है। आखिर वो किस जिले के आंकड़े हैं, यह जानकारी होनी चाहिए थी आपको और हमको, पूरे बिहार के लोगों को यह जानकारी होनी चाहिए थी कि वो किस जिले के केस थे, वो कब के केस थे। 31 जुलाई से अगर पहले के थे तो दो आठ दिन तारीखों में जब आंकड़े आप पहले भी जारी करके बताते थे वैसे भी आप कर सकते थे, लेकिन क्योंकि आज मामला 3000 के पार चला गया है, शायद शायद इसलिए बिहार सरकार ने आंकड़े को छुपाना या स्वास्थ्य विभाग ने आंकड़े को छुपाना ही बेहतर समझा है और आंकड़े ना जारी करके वो पारदर्शिता जिस बात को कह रही थी कि वो पारदर्शिता दिखाएगी आंकड़े को जारी करने में, वो अपने ही बात से मुकरती नजर आ रही है। इस पर या क्या एक्सप्लेनेशन बिहार स्वास्थ्य विभाग के तरफ से आता है, क्या बयान दिया जाता है उसके तरफ से, बिहार सरकार इस पर क्या बयान देती है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल बिहार में कोरोना का चैन बढ़ते जा रहा है, आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं, आंकड़े छुपाने से छुपने वाले नहीं हैं, लोग इतने बेवकूफ़ नहीं हैं, वे सभी चीज़ें जितने भी आंकड़े आप जारी कीजिएगा उन पर नज़र उनकी बनी हुई है। यह बिहार की जनता जानना चाहती है कि आप किस तरह से आंकड़े जारी कर रहे हैं। कल जहां आंकड़ों में सुधार दिखा था, आज तो आंकड़ों में नया बवंडर ही दिख रहा है। खैर, खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।